नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के युवाओं को निजी क्षेत्र में इक्कीस हजार लोगों को मिलेगी नौकरी। झारखंड के युवाओं के लिए राहत भरी खबर है। राज्य सरकार निजी क्षेत्र में इक्कीस हजार युवक युवतियों को रोजगार देने की तैयारी में है। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग इसे लेकर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के साथ बातचीत कर रही है, जो अंतिम चरण में है। सरकार की योजना के अनुसार कौशल और रोजगार मेले की तर्ज पर रांची में जल्द ही मेगा स्किल कॉन्क्लेव होगा। इसमें Honda, Cummins India, Maruti Suzuki, Coca Cola जैसी कंपनियां शामिल होंगी। कोका कोला के वाइस प्रेसिडेंट भारत के साथ विभाग के अधिकारियों की बैठक भी हो चुकी है। कॉन्क्लेव के लिए इन कंपनियों से विभाग के स्तर पर एग्रीमेंट भी किया जाएगा। विभाग के अनुसार विभिन्न रोजगार मेलों के जरिए अब तक पैंतालीस हजार युवाओं को नौकरी भी दी जा चुकी है। हेमंत सोरेन से जेल में मुख्यमंत्री की मुलाकात पर भाजपा ने जताई आपत्ति। जेल में हेमंत सोरेन और सीएम चंपई सोरेन की हुई मुलाकात पर भाजपा ने आपत्ति जताई है। इसे लेकर भाजपा के न्यायिक मामले के प्रमुख सुधीर श्रीवास्तव के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई है। सुधीर श्रीवास्तव ने कहा है कि शुक्रवार को सीएम चंपई सोरेन बिरसा मुंडा जेल में गए थे। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जेल में एक घंटा पचास मिनट तक मुलाकात की है। जेल के मुलाकाती स्थान पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि मिलने का समय पंद्रह मिनट है। इसके बाद भी एक घंटा पचास मिनट की मुलाकात किस नियम के तहत जेल प्रशासन ने करवाई है? मुख्यमंत्री ने जेल मैनुअल का उल्लंघन किया है। इस ज्ञापन की प्रति चुनाव आयोग नई दिल्ली, मुख्य सचिव, जेल आईजी, गृह सचिव, जेल अधीक्षक को भी दी गई है। प्रतिनिधिमंडल ने न्यायिक मामले के सह प्रमुख प्रकाश झा, अधिवक्ता ज्योति आनंद शामिल थे। एग्जिट पोल में दिखी भाजपा की आंधी पर कांग्रेस का दावा, हमें मिला है अपार जन समर्थन। लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण का मतदान खत्म होने के साथ ही एग्जिट पोल के नतीजे जारी हो गए हैं। एग्जिट पोल के मुताबिक झारखंड में भाजपा की लहर चली है। सभी एग्जिट पोल में भाजपा को बड़ी जीत मिलने की संभावना जताई जा रही है। इसी बीच कांग्रेस ने दावा किया है कि झारखंड के साथ साथ पूरे देश से भाजपा की विदाई हो रही है। वहीं तीन लोकसभा क्षेत्रों राजमहल, दुमका और गोड्डा में चुनाव संपन्न होने के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने दावा किया है कि मोदी के 10 साल का अन्याय काल में आम जनता महंगाई, बेरोजगारी से काफी त्रस्त हो चुकी है। राजेश ठाकुर ने सरकार पर सिर्फ चंद उद्योगपतियों के लिए काम करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री ने अपने 10 साल के कार्यकाल की रिपोर्ट न देते हुए प्रत्येक चरण को सांप्रदायिक बनाने की कोशिश की है।
दुमका, गोड्डा व राजमहल में अड़सठ पॉइंट तीन दो प्रतिशत वोटिंग। Jharkhand में सातवें अंतिम चरण का मतदान दुमका, गोड्डा व राजमहल में शनिवार को शांतिपूर्ण संपन्न हो गया है। तीनों सीट पर करीब अड़सठ पॉइंट तीन दो प्रतिशत मतदान हुआ है। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने बताया है कि दुमका में सर्वाधिक सत्तर पॉइंट पाँच आठ प्रतिशत वोटिंग हुई है। आचार संहिता उल्लंघन के तीन केस दर्ज किए गए हैं। राज्य पुलिस के नोडल पदाधिकारी एवी होमकर ने जानकारी दी है कि वोटिंग को लेकर चालीस हजार पुलिस के जवान तैनात किए गए थे। उनचास लोकेशन पर सीमा सील की गई थी। वे धुरवा के निर्वाचन सदन में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। वहीं Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि सातवें और अंतिम चरण के लोकसभा चुनाव 2024 में दुमका, राजमहल और गोड्डा में करीब अड़सठ पॉइंट तीन दो प्रतिशत मतदान हुआ है। गढ़वा से टीएसपीसी के आधा दर्जन उग्रवादी गिरफ्तार। पलामू प्रमंडल के गढ़वा जिले में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के आधा दर्जन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार उग्रवादियों में आनंद सिंह, राहुल कुमार, संतोष चौधरी, ननकू चौधरी, नंदू विश्वकर्मा और जितेंद्र चौधरी शामिल हैं। सभी उग्रवादी गढ़वा जिले के ही अलग अलग थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। गिरफ्तार उग्रवादियों की निशानदेही पर पाँच देसी कट्टा, आठ एम एम की पाँच गोली, आठ एम एम का छह खोखा, चार मोबाइल, एक पिट्ठू बैग, तीन जीन्स, दो शर्ट, एक टी शर्ट एवं सत्तू और सिल्वर रंग का धातु जैसा पत्थर पुलिस ने बरामद किया है। गढ़वा एसपी दीपक पांडे ने शनिवार को बताया है कि बीते शुक्रवार को गुप्त सूचना मिली थी कि रमकंडा थाना क्षेत्र के टोंगी स्थित ढोंगा पानी जंगल में चार पांच हथियारबंद लोग दिखे हैं, जो अपने आप को टीएसपीसी उग्रवादी संगठन का सदस्य बताते हुए क्षेत्र में चल रहे विकास कार्यों के संवेदक, बीड़ी पत्ता व्यवसायी एवं जनप्रतिनिधियों को हथियार के बल पर डरा धमकाकर क्षेत्र में लेवी की वसूली करने का प्रयास कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव के सबसे पहले एग्जिट पोल में एनडीए की लहर। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए मतदान संपन्न हो चुका है। अब एग्जिट पोल के परिणाम सामने आ रहे हैं। स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स के द्वारा चुनाव के दौरान किए गए सर्वे में 20 लाख से अधिक लोगों को शामिल किया गया है। बता दें, हर लोकसभा से कम से कम 3000 लोगों से उनके मत के बारे में जानने की कोशिश की गई है। एग्जिट पोल के नतीजे पर गौर करें तो बीजेपी ने 2019 की तुलना में अपने वोट शेयर और सीटों की संख्या में इजाफा करती दिख रही है। इतना ही नहीं, अगर एग्जिट पोल के परिणाम फाइनल नतीजे में बदलते हैं तो एनडीए इस चुनाव में पीएम मोदी के द्वारा दिए गए नारे अब की बार 400 पार के लक्ष्य को हासिल करता दिख रहा है। स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स के एग्जिट पोल के मुताबिक बीजेपी की अगुवाई में एनडीए के खाते में उनचास पॉइंट तीन प्रतिशत मत जाते दिख रहे हैं। वहीं कांग्रेस की अगुवाई वाले इंडिया गठबंधन अड़तीस पॉइंट चार प्रतिशत मतों के साथ दूसरे नंबर पर है। अन्य के खाते में बारह पॉइंट तीन प्रतिशत वोट जा रहा है। अगर गठबंधन की बात करें तो एनडीए दो तिहाई बहुमत के साथ सरकार बनाता दिख रहा है। एनडीए के खाते में तीन सौ सड़सठ से लेकर 403 सीटें जाती दिख रही है। वहीं इंडिया गठबंधन को एक सौ उनतीस से एक सौ इकसठ सीटें पर ही संतोष करना पड़ रहा है। अन्य के खाते में महज सात से अठारह सीटें जा रही है।
Jharkhand में लू का कहर जारी, तेरह की मौत। Jharkhand के कई हिस्सों में लगातार चौथे दिन शनिवार को लू का कहर जारी रहा। भीषण गर्मी की चपेट में आने से तेरह लोगों की मौत हो गई है। वहीं बीते 24 घंटे के दौरान लू से पलामू में नौ, चतरा में दो, गढ़वा और चाईबासा में एक एक व्यक्ति की मौत हो गई है। बता दें कि इससे पहले 29 मई को राज्य भर में पाँच लोगों की मौत हो गई थी, जबकि 30 मई को 14 और 31 मई को 28 लोगों की जान चली गई थी। लू से राज्य में अब तक 60 लोगों की मौत हो चुकी है। इधर शनिवार को पलामू के मेदिनी नगर का अधिकतम तापमान 45.4 डिग्री दर्ज किया गया। हालाँकि राजधानी रांची समेत राज्य के अन्य भागों में मौसम में बदलाव ने गर्मी से कुछ राहत दी है। पलामू, गढ़वा और लातेहार में अगले दो दिनों के दौरान भी लू चलने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। ग्रीन कार्ड के चावल वितरण में गिरिडीह पिछड़ा। Jharkhand राज्य में अनाज वितरण की सबसे खराब व्यवस्था गिरिडीह की मानी जा रही है। मई माह में एनएफएसए के अनाज वितरण में जहां राज्य का औसत वितरण प्रतिशत अठासी पॉइंट नौ आठ प्रतिशत है, वहीं गिरिडीह जिला का वितरण प्रतिशत मात्र बासठ पॉइंट दो तीन प्रतिशत है, जबकि ग्रीन कार्ड के लाभुकों को मिलने वाले अनाज का राज्य स्तरीय वितरण प्रतिशत बासठ पॉइंट छः चार प्रतिशत है, वहीं गिरिडीह जिला का तेईस पॉइंट तीन एक प्रतिशत रहा। बता दें कि ग्रीन कार्डधारियों के लाभुकों को Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत पाँच किलो प्रति व्यक्ति अनाज फ्री में दिया जाता है। इस अनाज का आवंटन लगभग आठ माह पीछे चल रहा है। मई माह में अगस्त 2023 के अनाज का वितरण किया गया। इस योजना में उनतीस हजार आठ सौ इक्कीस कार्डधारियों के बीच इक्यावन सौ सत्तर क्विंटल अनाज का वितरण किया जाना था, लेकिन मई माह के सप्ताह होने पर यह आंकड़ा मात्र बारह सौ पाँच क्विंटल तक ही पहुँच सका है। देवघर से बेंगलुरु की सीधी फ्लाइट शुरू। देवघर एयरपोर्ट पर नाइट लैंडिंग की सुविधा बहाल होने के बाद ही यह घोषणा हो गई थी कि एक जून से देवघर बेंगलुरु की सीधी फ्लाइट शुरू होगी। शनिवार को यह सेवा बहाल हो गई है। बेंगलुरु से देवघर की इंडिगो की फ्लाइट ने एक सौ उनहत्तर यात्रियों को लेकर बारह बजकर चौबीस मिनट पर लैंड किया है। परंपरा के अनुसार वाटर कैनन से फ्लाइट का स्वागत किया गया। देवघर से बेंगलुरु जाने वाले विमान ने एक सौ छिहत्तर यात्रियों को लेकर टेक ऑफ किया। इंडिगो की ओर से आने और जाने वाले सभी यात्रियों को गुलाब फूल और लस्सी देकर स्वागत किया गया है। जंगली हाथियों ने मचाया उत्पात, घरों को तोड़ा। प्रशासन और वन विभाग के कथित प्रयास के बाद भी खूंटी जिले के ग्रामीण इलाकों में जंगली हाथियों का उत्पात थमने का नाम नहीं ले रहा है। हर रात कोई न कोई गाँव में गजराज लोगों के घरों को ध्वस्त कर धान, चावल, गेहूँ सहित अन्य अनाज को चटक जा रहे हैं तथा घर में रखे सामानों को बर्बाद कर रहे हैं। तोरपा प्रखंड के तपकारा तेतर टोली में शुक्रवार की रात लगभग एक बजे जंगली हाथियों ने जमकर उत्पात मचाया है। गाँव की नंदी पहनाई तथा धुच्चा पाहन के घर को ध्वस्त कर दिया और घर में रखे धान, चावल आदि अनाज खा गए हैं।
गिरिडीह के पीराटांड से पंचायत सचिव तीन हजार रिश्वत लेते अरेस्ट। धनबाद की एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने शनिवार को गिरिडीह जिले के पीराटांड में कार्रवाई की और तीन हजार रिश्वत लेते रंगे हाथ पंचायत सचिव मंसूर आलम को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद एसीबी की टीम उसे लेकर गिरिडीह चली गई और पूछताछ कर रही है। गिरिडीह जिले के पीराटांड प्रखंड मुख्यालय में पदस्थापित पंचायत सचिव को धनबाद से आई एसीबी की टीम ने तीन हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार पंचायत सचिव का नाम मंसूर आलम है। एसीबी की टीम से रिश्वत को लेकर शिकायत की गई थी। शिकायत की जांच के बाद मामला सही पाया गया। इसके बाद भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने गिरफ्तारी के लिए जाल बिछाया और तीन हजार रुपये रिश्वत लेते पंचायत सचिव को गिरफ्तार किया गया है। धन्यवाद।